वही मकर संक्रांती का पावन पर्व PCC मुख्याले में भी उत्साह के साथ बनाया किया जहाँ पर उप मुख्य मंत्री सचिन पालिट मौजूद रहे वही उन्होंने प्रदेशवासियों को शुब कामनाई देती हुए कॉंग्रेसी कारे करताओं को पतंग भीट कर शुब कामना दे तो मकर संक्रांती की मौके पर प्यटी सेम सचिन पालिट ने आज राजधानी में अपने निवास पर पत्रकारों को लंच दिया जसमें कई पत्रकारों ने शुर्कत की और लंच के बाद मीडिया से रूबरू होते हैं विजब एटी सेम पालिट ने कहा कि कॉंग्रेस लोग सभाचुनाओं में भी जीत दर्ज करेगी पालिट ने कहा कि देश भर में बीजेपी का कुनबा दरक रहा है यूपी में महा कचपंधन पर उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस यूपी में अकेले लड़कर अच्छा प्रदर्शन करेगी रोजगार उबलब कराना, किसानों का आर्तिक संकट उसको समाप्त करना ये दो प्रमक परत्मिकता हमारी पार्टियों सरकार की हैं तीनों राज्यों में जिस परकार से सरकार बनी है कॉंग्रेस की तो ये आने वाले लोकसभा के चुनाव का प्रतीक है और पंदरा तारिक से लगा तारिक हफते तक हम लोग हर लोकसभा छेतर के प्रमुक नेताओं कारेकरताओं से मुलाकात करेंगी जैपुर में और बहुत जल्द अपने लोकसभा के जो मारी उम्मीदवानों का पैनल तयार करकर दिल्ली भेजेंगे चुनाव बहुत दूर नहीं है और जिस परकार से खलबली मची है भाजपा के खेमे में वो साफ दिखता है कि आने वाला चुनाव बीजेपी हारने जा रही है